522, 529। तो देखिए ये है हमारा R O G Strix Arion S S D enclosure. ये देखिए, ये आप क्लियरली देख सकते हो R O G Strix Arion N V M E S S D enclosure. और ये देख सकते हो आप यहाँ पर इसको दो अवार्ड भी मिल चुके हैं। एक डिज़ाइन अवार्ड मिला है 2020 का और यहाँ पर सी एस सी की तरफ से इनोवेशन अवार्ड मिला है 2020 में। अब ये सी एस सी क्या है ये आप गूगल कर लेना। और जैसा आप यहाँ पर देख सकते हो Asus Aura Sync के साथ आता है ये। अभी इसको अनबॉक्स करेंगे, उसके अंदर इंस्टॉल करेंगे एक N V M E S S D, उसके बाद चेक करेंगे इसका डेटा ट्रांसफ़र रेट कि ये कितना डेटा ट्रांसफ़र करता है पर सेकेंड, और वो हम टेस्ट करेंगे U S B Thunderbolt port में, ताकि जो इसका बेस्ट डेटा ट्रांसफ़र रेट है वो हमको देखने के लिए मिले। तो चलिए पहले SSD इंस्टॉल करते हैं। तो देखिए ये हमारा SSD enclosure, ये देखिए कुछ इस तरीके का दिखता है। तो देखिए कुछ इस तरीके का दिखता है ये हमारा ROG enclosure. और बात करें इसकी बिल्ड क्वालिटी की तो भाई ये फुल एल्यूमिनियम वाला है। ये देखिए साउंड सुनिए आप, फुल एल्यूमिनियम बॉडी है इसका, तो कभी गिर गया तो भी कुछ टेंशन नहीं है, डैमेज होने वाला नहीं है ये। अब इसके साथ में एसेसरीज़ क्या क्या आती हैं, इसके साथ में मिल जाता है आपको एक Asus का सिम इजेक्टर, उसका यूज़ करके हम इसे ओपन कर सकते हैं। और इसके साथ में देखिए इसका एक मिल जाता है केसिंग, ये इसका केसिंग है, ये कैरी करने के लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। और इसके साथ में मिल जाती है दो केबल, एक USB type C to type A series का है और दूसरा आपको मिल जाता है USB type C to type C. ये दो केबल्स आती हैं इसके साथ में। और इसके साथ में आते हैं कुछ यूज़र मैनुअल, ये इसके यूज़र मैनुअल है कि कैसे आप इसको इसके अंदर SSD इंस्टॉल कर सकते हो। अब देखिए ये सिम इजेक्टर है, इसको आपको यहाँ इंसर्ट करना है और ये देखिए आपका केसिंग ओपन हो गया। अब यहाँ पर आपको SSD इंस्टॉल करना है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये आप देख सकते हो ये स्क्रू, इसको आपको रिमूव करना है। ये देखिए इसका जो ये नॉच है वो मैच कर लेना है आपको, ये नॉच मैच करके इंसर्ट कर देना है और इंसर्ट करने के बाद दोबारा ये स्क्रू इसके अंदर कनेक्ट कर देना है। देखिए इसके अंदर हमने SSD इंस्टॉल कर दिया है। अब इसको अब इसको लॉक कर देते हैं। ये देखिए ये जो इसके नोचेज है वन फर्स्ट सेकंड थर्ड, ये तीनों नोच है आपको मैच करना है। यहाँ पर मैच करने के बाद ये आपको फिर से सिम इजेक्टर का यूज़ करना है। ये जो लॉक है इसको थोड़ा धीरे से पुश करना है ताकि ये जो इसके नोच दिखाई दे रहे होंगे आपको, यहाँ पर जो नोच दिए हुए ये साइड के नोच आपको मैच कर लेना है। हल्का सा पुश करना है आपको, ज़्यादा पुश नहीं करना है और ये छोड़ देना। ये देखिए आपका ये सक्स ये लॉक हो गया। अभी ये रेडी टू यूज़ है, आप इसको यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पे आपको टाइप सी पोर्ट कनेक्ट करना है और दूसरा टाइप सी पोर्ट अब आपके लैपटॉप में कनेक्ट कर सकते हो। अगर टाइप सी पोर्ट नहीं है तो यहाँ पर टाइप ए का भी केबल दिया हुआ है। तो चलिए अब करते हैं इस ROG enclosure का स्पीड टेस्ट। और यहाँ पर लिए मैंने एक USB type C cable जो कि enclosure के साथ में ही आई थी। इस टाइप सी केबल को करना है enclosure में कनेक्ट। और आप यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर है USB type C Thunderbolt. अब इस पोर्ट में मैं इसको कनेक्ट कर देता हूँ।
ये देखिए मैंने enclosure को यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है। अब यहाँ पर मैं आपको इसकी स्पीड दिखा देता हूँ कि enclosure में स्पीड कितनी मिल रही है अगर आप डेटा कॉपी करोगे तो। यहाँ पर 23.7 जीबी डेटा है। अब इसको मैं कॉपी करूँगा enclosure में और देखेंगे कि स्पीड कितनी मिलती है। ये ROG का enclosure और राइट क्लिक करके यहाँ पर मैंने पेस्ट कर दिया। जैसा आप देख सकते हो 487, 490, 528, 530, तो लगभग ये 500 500 MB के आसपास का डेटा कॉपी रेट आपको दे रहा है पर सेकेंड। तो देखिए 23.7 GB का फाइल था, हार्डली इसको 40 सेकेंड भी नहीं लगा, 30 टू 35 सेकेंड या 40 सेकेंड के आसपास में हमारा पूरा डेटा कॉपी होने वाला है। स्पीड आप इसकी देख सकते हो, फाइव सेकेंड्स टू गो। तो आप यहाँ पर देख सकते हो 40 सेकेंड लगा है कुछ और ये पूरा हमारा डेटा कॉपी हो गया SSD enclosure में। तो इसकी स्पीड काफ़ी अच्छी है, 500 Mbps मिल रहा है, अच्छी स्पीड है। तो अगर आप ये enclosure परचेस करना चाहते हो तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, आप वहाँ से परचेस कर सकते हो। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी और आपके लिए हेल्पफुल थी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching. जय हिंद।